अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, अभी तक आप सोशल एंटरप्रेन्योर्स की दो टाइपोलॉजी से वाकिफ़ हो चुके हैं। आपने charismatic hero type social entrepreneurs के बारे में जाना, हमने मैनेजेरियल Social Entrepreneurs के बारे में जाना। इस सेशन में हम community based Entrepreneurs के बारे में बात करेंगे। Community based Entrepreneurs मेरे और आपके जैसे आम लोग हैं। उनको शायद ये भी नहीं पता होता कि वो एंटरप्रेन्योरशिप कर रहे हैं। ये कॉन्सेप्ट जो है community based Entrepreneurship का, ये नियो लिबरल्स मार्केटिज़म से आया है बेसिकली, जहां आपको तमाम वो जो ख़ानदान से, दोस्तों से, कम्युनिटी से सपोर्ट मिलती थी, वो आपको इंस्टीट्यूशंस की सूरत में पेड फॉर्म में, जैसे child care, elderly care, nursing care, ये सब आपको पैसे देकर मार्केट से मिलने लग गई और लोग एक दूसरे से दूर हो गए। अब किसी को पता नहीं होता कि उसके हमसाए में कोई बीमार है या उसकी कम्युनिटी में किसी का कोई मसला है या लोगों की कोई ज़रूरियात हैं। तो ये आप कह सकते हैं कि ये good old days community development के जो हैं उनकी तरफ वापसी का सफ़र है। ये कम्युनिटी के मेंबर्स जो हैं, ख़ुद कम्युनिटी के अंदर रहने वाले लोग एक रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न के तौर पे माशरे ने जो उनको दिया है, उनकी कम्युनिटी ने उन्हें जो दिया है, उसको अच्छे लफ्ज़ों में लौटाने की एक कोशिश है जो community based Entrepreneurs करते हैं। इसकी एक मिसाल मैं आपको ऑस्ट्रेलिया से दूंगी। मुझे कुछ अर्सा वहाँ पर रहने, काम करने और पढ़ने का इत्तेफाक हुआ। अगर आप ऑस्ट्रेलिया की ज्योग्राफी से वाकिफ़ हों तो आपको अंदाज़ा होगा ये एक बहुत बड़ा कॉन्टिनेंट है। दूर दूर कम्युनिटीज़ हैं, बहुत बड़े बड़े लाखों एकड़्स के फार्म हैं। ऑस्ट्रेलियन फार्मर्स हमेशा बेचारे घाटे में रहते हैं। आप सोच रहे होंगे अगर किसी का लाखों एकड़ का फार्म हो तो वो घाटे में कैसे जा सकता है। इमेजिन, एक फार्मर जो है वो एक लाख एकड़ पर गंदम उगाता है और उसकी बहुत अच्छी फसल होती है। ऑस्ट्रेलिया की आबादी बहुत कम है, वो सारी गंदम ऑस्ट्रेलिया में कंज्यूम नहीं हो सकती। लेकिन पाकिस्तान जो है वो ऑस्ट्रेलिया की बजाय इंडिया से गंदम ख़रीदना प्रेफर करेगा, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया से गंदम ख़रीदने में बहुत ज़्यादा किराया पड़ जाएगा। तो ऑस्ट्रेलिया को, उनके फार्मर्स को अपनी गंदम ज़ाया करना पड़ती है।
इसी तरह कम्युनिटीज़ जो दूर दूर हैं उन फार्म्स के इर्द गिर्द शहरों में, वो अमेरिका से आए हुए टमाटर, दूध, पनीर और इस तरह की चीज़ें इस्तेमाल कर रही हैं और उनके करीब उनके फार्मर्स जो हैं वो भूखे मर रहे हैं। तो लोगों को करीब लाने के लिए लोगों ने आपस में एक इनिशिएटिव लिया। फार्मर्स और लोग एक दूसरे की ज़रूरत उनको समझने की कोशिश की। अब लोग क्या करते हैं कि वो सुपरमार्केट से फल सब्जियां ख़रीदने की बजाय फार्मर को, अपने लोकल नज़दीकी फार्मर को बताते हैं कि उन्हें क्या ज़रूरत है, या फार्मर जो है वो अपने जो नज़दीकी कम्युनिटीज़ हैं उनसे राब्ता रखता है, उनकी क्या ज़रूरियात हैं। वो हफ्ते के हफ्ते कंटेनर्स बना के किसी को दो किलो दूध, चार किलो टमाटर, दो किलो भिंडी, जो भी चाहिए वो एक कंटेनर बना के दूसरे में उसकी ज़रूरत के मुताबिक उनके कंटेनर्स बना देता है। कुछ लोग फार्म पे पिक करने आते हैं, उनकी और फार्मर की मुलाकात होती है, आपस में इंटरेक्शन बढ़ता है। कुछ लोगों को फार्मर जो है उनके घरों पे वो पहुंचाने जाता है, डिलीवरी देता है, पैसे लेता है, एक कप चाय पीता है, गपशप हो जाती है। कम्युनिटीज़ जो हैं अब लोग एक दूसरे को जानते हैं, एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं और अपनी मदद आपके तहत एक दूसरे की ज़रूरत पूरी कर रहे हैं। सो, इस एग्ज़ाम्पल से I hope आप समझ सकते हैं कि लोग किस तरह Entrepreneurship के थ्रू, बिजनेस के ज़रिए से एक दूसरे के करीब आते हैं, एक दूसरे के मसाइल जानते, एक दूसरे को सपोर्ट करते और अपनी कम्युनिटीज़ को बिल्ड करते हैं। Community based Entrepreneurship या community based Entrepreneurs जो हैं वो बुनियादी तौर पे एम्फोसिस उनके यहाँ बिजनेस या प्रॉफिट के ऊपर नहीं है, बल्कि कम्युनिटी की सेंस सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस पर है कि लोग अगर आपस में एक दूसरे को जानते हों, एक दूसरे के मसाइल से आगाह हों और विद इन देमसेल्व्स वो उनको हल कर सकते हों, तो इससे बेहतर ऑप्शन कोई नहीं है। गवर्नमेंट्स भी इस कॉन्सेप्ट को प्रमोट करती हैं बतौर रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न या रिस्पॉन्सिबल सिटीज़नशिप का जो कॉन्सेप्ट है उसके हवाले से गवर्नमेंट्स लोगों को फैसिलिटेट करती हैं कम्युनिटीज़ को कि वो आपस में एंटरप्रेन्योरियल एक्टिविटीज़ जो हैं उनको डेवलप करें और उनको गवर्नमेंट प्रमोट करती है, उसमें एनेबलर या फैसिलिटेटर का रोल करती है। हम कह सकते हैं कि community based Entrepreneurs दरअसल मुआशरे का खूबसूरत चेहरा है, उनका अखलाकी चेहरा, हम उसको moral face of the community and society हम उन्हें कह सकते हैं। ये वो लोग हैं जो लोगों को आपस में जोड़ते हैं, उनको इकट्ठा करते हैं और जो सेंस ऑफ कम्युनिटी मार्केटिज्म की वजह से आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होती जा रही थी वो वापस ला रहे हैं। अगरचे लोग मसाइल के गिर्द, बिजनेस लाइक एक्टिविटीज़ के गिर्द इकट्ठे होते हैं।
लेकिन जो उनके आपस में मिलने जुलने से उनके आपस में बॉन्ड स्ट्रेंथन होते हैं, दरअसल वो सोशल कैपिटल है जो इस किस्म की Entrepreneurship के ज़रिए से प्रमोट होता है। Community based Entrepreneurs के लिए कोई ख़ास खूबियाँ नहीं चाहिए, मैनेजरियल स्किल्स नहीं चाहिए, करिश्मा नहीं चाहिए। मैं, आप, कोई भी एक कम्युनिटी का हिस्सा होते हुए अगर अपना रोल प्ले करना चाहे तो community based Entrepreneurs कहलाएंगे। शुक्रिया।